Hello students, I am Roshni from Enlightening Yourself. Students, हमने अपना न्यू टॉपिक स्टार्ट किया है, दैट इज़ चैप्टर फोर्टीन्थ। कौन सा चैप्टर है students? 14, electric current and its effect. तो स्टूडेंट्स सबसे पहले मैं बता देती हूँ इलेक्ट्रिसिटी क्या है बेटा। इलेक्ट्रिसिटी क्या है? एक फॉर्म है बेटा, किसकी? Form of energy. Electricity is what? A form of energy. So आप करंट बोल दो या ELECTRIC CURRENT बोल दो या इलेक्ट्रिसिटी बोल दो, तो तीनों क्या है, ये एक ही बात है बेटा। तो ये क्या है, एक तरह से एनर्जी की फॉर्म है। अब यहाँ पे देखो ELECTRIC CURRENT के हम इफ़ेक्ट देखेंगे, ELECTRIC CURRENT से क्या-क्या इफ़ेक्ट आते हैं। तो सबसे पहले बताती हूँ ELECTRIC CURRENT का क्या-क्या इफ़ेक्ट हो सकता है। किसी के अंदर से जब ELECTRIC CURRENT पास करेंगे तो क्या इफ़ेक्ट होगा। नंबर वन, क्या इफ़ेक्ट हो सकता है बेटा? हीट प्रोड्यूस हो सकती है। दूसरा क्या इफ़ेक्ट होगा? लाइट, लाइट प्रोड्यूस होगी, ठीक है। तीसरा क्या हो सकता है? दैट इज मैग्नेटिक इफेक्ट। क्या हो सकता है स्टूडेंट्स? मैग्नेटिक इफेक्ट हो सकता है, मैग्नेटिक इफेक्ट। अच्छा, और फोर्थ, फोर्थ वन क्या हो सकता है? दैट इज chemical effect. कुछ chemical effect भी उसका हो सकता है, chemical effect. अब देखो स्टूडेंट्स, ये हमने पढ़ लिया कि करंट या ELECTRIC CURRENT या इलेक्ट्रिसिटी, तीनों वर्ड एक ही है। ये एक चीज़ क्या होती है? Form of energy. अब किसी चीज़ के अंदर से ELECTRIC CURRENT हमने पास किया तो क्या होगा? तो वायर के अंदर से जब ELECTRIC CURRENT पास हो रहा है तो आप देखोगे स्टूडेंट्स वायर बिल्कुल गर्म हो जाता है, ठीक है। जैसे मान लो, अ, किसी, आप ये लगा लो स्विच है, आप जब प्रेस करने के बाद उस स्विच को बाहर निकालते हो तो वहाँ पे स्विच के जिस जो कैप अंदर डली होती है, जो स्विच प्लग बाहर निकाल दिया आपने प्रेस का, उसके आप टच करके हम बाद में देखते हैं तो वो गर्म लगता है हमें। तो क्या प्रोड्यूस किया वहाँ पे? क्या प्रोड्यूस हुआ स्टूडेंट्स? इलेक्ट्रिसिटी के करंट से हीट प्रोड्यूस हुई ना, उसको बोलते हैं हम हीट। अच्छा, बल्ब है, इलेक्ट्रिसिटी बल्ब के अंदर से आई, उस बल्ब को आप टच करते हो बिल्कुल गर्म होता है, क्यों? क्योंकि वहाँ पे क्या प्रोड्यूस हुई है? हीट। ऐसे ही बल्ब से हीट तो प्रोड्यूस हो रही है, लेकिन साथ में साथ में क्या हो रहा है, हमें प्रकाश भी तो दे रहा है बल्ब, ठीक है, रोशनी भी तो प्रोड्यूस हो रही है वहाँ पे। सो वहाँ पे क्या हो गया, लाइट भी आ गई। तीसरा क्या है वहाँ पे, ये टॉपिक नया है आपके लिए, मैग्नेटिक इफेक्ट, ये मैं आपको दिखाऊंगी करके, तो आप देखना वीडियो में, तो मैग्नेटिक इफेक्ट भी होगा। और किसी चीज़ के अंदर से जब इलेक्ट्रिसिटी पार्ट कर, पास करते हैं तो वहाँ पे chemical effect भी दिखेगा। ये आप क्लास एट्थ में देखना chemical effect.
सेवन्थ में एक बार हीट, लाइट और मैग्नेटिक का दिखा देती हूँ। अब देखो स्टूडेंट्स, मैं आपको दिखाती हूँ, जब हम वेरियस जैसे कोई सिंबल्स दिखा रखे हैं, यहाँ पे ये चीज़ हमने बना के देख रखी है, तो अगर मुझे कोई कहे कि इन चीज़ों को मैंने ये कनेक्ट कर दिया यहाँ पे, तो जिन चीज़ों से मैंने कनेक्ट कर रखा है ये सारे क्या हो गए, ये सेल, बल्ब, वायर, स्विच, ये सारे क्या इलेक्ट्रिक के COMPONENTS हैं। इसको जब हमने ऐसे रिप्रेजेंट कर रखा है, ऐसे ये सारा जोड़ रखा है, ये क्या हो गया, एक इलेक्ट्रिक पाथ, इलेक्ट्रिसिटी का क्या हो गया पाथ, पूरा एक रास्ता सा बना हुआ है ना, इसके अंदर से पूरा इलेक्ट्रिसिटी जा रही है। अब इन COMPONENTS के अंदर से इलेक्ट्रिसिटी जा रही है, इन COMPONENTS को बोल दिया हमने, ये क्या है, सारे कैसे COMPONENTS हैं जो अपने अंदर से इलेक्ट्रिसिटी को पास होने दे रहे हैं। देखो इसके अंदर से इलेक्ट्रिसिटी पास हो रही है, इस वायर के अंदर से इलेक्ट्रिसिटी पास हो रही है, ये आयरन नेल है, इसके अंदर से इलेक्ट्रिसिटी पास हो रही है, यहाँ पे फिर ये वायर है, इसके अंदर से इलेक्ट्रिसिटी पास हो रही है, यहाँ से इस वायर को इससे कनेक्ट कर दिया इसको, तो ये सारे क्या हो गए, कंडक्टर्स। इनको क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स, कंडक्टर्स। अब कंडक्टर क्या हो गया, समझ आ गया? कोई भी चीज़, वह चीज़ जो अपने अंदर से इलेक्ट्रिसिटी को पास होने दे, जिसके अंदर से इलेक्ट्रिसिटी चली जाए, उसको हम क्या बोलेंगे, उसके अंदर से जाके दूसरी चीज़ में पहुँच जाए तो उसको बोलते हैं हम conductors. The substance which allow electric current to pass through it, उसे क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स, कंडक्टर्स। और जिस चीज़ के अंदर से करंट एक से दूसरी जगह पर नहीं जा सकता, जो अपने अंदर से करंट को पास नहीं होने देता, उसको क्या बोलते हैं हम, दैट जैसे प्लास्टिक, उसको हम क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स, इंड इंसुलेटर्स। क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स उसको हम, इंसुलेटर्स। तो जैसे प्लास्टिक, प्लास्टिक क्या है स्टूडेंट, एक है इंसुलेटर है। प्लास्टिक क्या है, एक इंसुलेटर है। अब देखते हैं स्टूडेंट्स नेक्स्ट वन, अगर इन सबको मुझे इजीली बताना पड़े कि ये पाथ इलेक्ट्रिसिटी का ऐसे ऐसे गया था, तो अगर इनको मैं सिंबल्स से हेल्प करूं, इस डायग्राम को अगर मैं सिंबल्स के थ्रू रिप्रेजेंट करूं तो और इजी हो जाएगा मेरे लिए। तो कुछ सबसे पहले हमें सिंबल्स लर्न करने ज़रूरी है, तो मैं आपको दिखाती हूँ सिंबल्स इलेक्ट्रिसिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए। सो, कुछ इलेक्ट्रिक जो COMPONENTS मैंने जोड़े थे पिछले इसमें वीडियोस में दिखा रखा था, इस जो अभी डायग्राम में था उसमें, तो कौन-कौन से ELECTRIC COMPONENTS को हम जैसे जोड़ रहे हैं तो उनका सिंबल क्या होगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं बेटा सेल का symbol, this is called cell, ये सबने देख रखा है। सेल के ऊपर आपने देखा होगा एक साइड में होता है पॉजिटिव टर्मिनल और एक साइड में होता है बेटा नेगेटिव टर्मिनल, जो बाहर की साइड थोड़ा सा उठा हुआ होता है जिसमें कैप सी होती है, वो पॉजिटिव होता है। और ये इस साइड में जो प्लेन सा होता है, मैं आपको सेल की वीडियो भी दिखाऊंगी, उसमें आप देख लेना, ये है नेगेटिव टर्मिनल। तो ये क्या एक सेल है। अलग-अलग टाइप के सेल होते हैं। पेंसिल सेल है, पेंसिल की तरह दिखता है बिल्कुल। ड्राई सेल होता है, बटन सेल होते हैं जो घड़ी के अंदर आपने देखा होगा। सो अलग-अलग टाइप के सेल्स होते हैं। तो इन सेल्स की हम सिंबल्स के थ्रू कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, देखो ये है सिंबल। तो यहाँ पे जो लॉन्गर वाला है ना बेटा, ये जो बड़ा साइज दिखा रखा है, लॉन्गर और पतला सा है, ठीक है। यहाँ पे देखो ये लॉन्गर और ये पतला है, और ये थिन चौड़ा जो है ना थिक और स्मॉल साइज़ का है। तो ये स्मॉल साइज़ वाले को नेगेटिव और ये वाले को पॉजिटिव, जो दो पैरेलल लाइन है, देखो एक पैरेलल लाइन ऐसे, एक पैरेलल लाइन ऐसे, दो है, लेकिन एक लॉन्गर और एक शॉर्टर है। शॉर्टर क्या होगी, थिक, और लॉन्गर क्या है, थोड़ी सी थिन। तो ये दोनों क्या हो गए ऐसे, इसको हमने इस तरीके से रिप्रेजेंट कर दिया। तो ये क्या हो गया, सेल का सिंबल हो गया, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव। अब देखो बल्ब, बल्ब को हम किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, ये है सिंबल। आप बल्ब को और इजी तरीके से भी कर सकते हो, देखो मैं आपको करके दिखा रही हूँ, आप मेरे डायग्राम में देखोगे तो आपको इजीली लर्न हो जाएगा। ऐसे किया आपने और इसको इस तरीके से रिप्रेजेंट कर दिया, और यहाँ पे आपने इसको पूरा ये कर दिया बेटा। तो ये क्या है, बल्ब। नेक्स्ट देखो स्विच को, स्विच क्या होता है, स्विच वह चीज़ होती है बेटा जिस जहाँ पे हमें उस चीज़ का यूज़ नहीं करना, उसको हम ऑफ या ऑन कर दें। समझ आया? स्विच में आपने देख रखा होगा, आपके घर के अंदर स्विच होगा। अगर हमें इलेक्ट्रिक सप्लाई ऑफ करनी हो, रोकनी हो, तो हम वहाँ पे क्या यूज़ करते हैं, स्विच का यूज़ करते हैं। क्या यूज़ करते हैं स्टूडेंट्स, हम स्विच का यूज़ करते हैं। तो इस तरीके से switch is very very important. अगर स्विच ना हो तो इलेक्ट्रिसिटी वेस्ट होगी। सो स्टूडेंट्स, स्विच क्या हो गया, ए डिवाइस दैट कंप्लीट करता है या ब्रेक करता है इलेक्ट्रिक सर्किट को। So a device that completes और ब्रेक्स एन इलेक्ट्रिक सर्किट, उसको हम बोलते हैं स्विच। आगे टॉपिक कवर करेंगे तो इसमें मैं बता दूंगी बेटा इसको। तो यहाँ पे देखो ये स्विच हो गया। स्विच को ऑन पोजीशन और ऑफ पोजीशन में हम किस तरीके से दिखाते हैं, तो देखो यहाँ पे ये जो देखो यहाँ पे ये पिन है, ये स्विच की तरह रोल करके दिखा रखा है। अब यहाँ पे ये वायर, ये वायर और ये पूरा कंप्लीट पाथ हो गया। तो यहाँ पे देखो ये पूरा कंप्लीट पाथ है, ये स्विच ऑन पोजीशन है। और नेक्स्ट वाला जो स्टूडेंट यहाँ पे ये जो दिखा रखा है यहाँ पे, ये स्विच ऑफ पोजीशन पे, यहाँ पे देखो ऑफ, क्योंकि इससे ब्रेक करके दिखा रखा है, तो इस तरीके से यहाँ पे इसको ये स्विच ऑफ है।
बैटरी क्या हो गई? जहाँ पर एक से अधिक सेल्स को हमने ज्वाइन कर दिया, एक कम्बिनेशन ऑफ टू और मोर सेल्स जॉइंट टुगेदर, उसको क्या बोलते हैं बेटा? बैटरी। तो यहाँ पे ये बैटरी हो गई, ये भी क्या है? बैटरी। बट अगर ये एक सेल ना हो, ये ना हो, केवल क्या बचा बेटा? यही सेल बचा, तो इसको हम सेल बोलेंगे। लेकिन यहाँ पे क्या दिखा दिए? टू सेल्स दिखा दिए, तो टू सेल्स को हम एक से ज़्यादा सेल्स होंगे तो उसे हम क्या बोलेंगे? बैटरी। तो देखो एक सेल ये रहा, ये सेल का सिंबल था, एक सेल का सिंबल और आ गया, दो हो गए ना, तो इसको हम बोलेंगे बैटरी। ऐसे ही अगर एक और जोड़ देते हम तो आगे क्या आ जाता? तीन सेल दिखा देते, ऐसे ही एक फोर्थ सेल आ जाता है इस तरीके से। नेक्स्ट है देखो वायर, ये क्या दिखा रखा है स्टूडेंट? ये वायर। तो इस वायर को हम सिंबल्स के थ्रू किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं? ऐसे स्ट्रेट लाइन। स्ट्रेट लाइन के आगे स्टूडेंट एक वायर को रिप्रेजेंट करिए। तो ये हमने सारे के सारे क्या देखे स्टूडेंट्स? सिंबल्स देखे हैं जो हम यूज़ करते हैं रिप्रेजेंट करने के लिए सर्किट डायग्राम। अब देखो इस तरीके से फ्यूज़, अगर हमें फ्यूज़ का सिंबल दिखाना हो तो हम किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं? जैसे यहाँ पर ये ऐसे और इसके अंदर से इस तरीके से वायर। ये किसका सिंबल है स्टूडेंट्स? फ्यूज़। बुक में नहीं है, आप नोटबुक में याद करके रख लेना। अब देखो ऐसे ही फ्यूज़ के बाद अगर हम एलईडी का बनाते हैं सिंबल, तो एलईडी का सिंबल कैसे है बेटा? ये सॉरी मैं पहले लेती हूँ। एलईडी का सिंबल कैसे होगा? सो यहाँ पे आप एरो यूज़ करो और उसके आगे फिर ये इस तरीके से ये, this is the symbol of LED, LED. Next देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पे वायर को, वायर तो हमने बना लिया, देखो ये वायर है, लेकिन अगर एक वायर में जॉइंट का सिंबल दिखाना हो तो कैसे होगा? ऐसे करके उस वायर के ऊपर छोटा सा हमने ऐसे लगा दिया, तो किसका सिंबल हो गया? ए वायर जॉइंट। यहाँ पे हमने वायर का जॉइंट दिखा रहे हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। सो इस तरीके से कुछ सिंबल्स है जो और आप हायर क्लास में पढ़ लेना। यस, यहाँ के लिए यहाँ पे कंप्लीट हो गया ये सिंबल्स का टॉपिक हमारा। अब देखो कभी भी अगर हम सेल्स को जॉइन कर, जॉइंट करते हैं, बैटरी में एक सेल्स के अलग-अलग सेल्स हमने, इन सेल्स को हम जब जॉइन कर रहे हैं तो देखो कैसे ये वायर से कनेक्ट कर दिया, तो इस वायर को देखो यहाँ पे नेगेटिव, ये नेगेटिव का सिंबल दिख रहा है बेटा यहाँ पे, और इस साइड क्या है, पॉजिटिव का सिंबल दिख रहा है। तो यहाँ से ये वायर के अंदर से जब ELECTRIC CURRENT आ रहा है तो नेगेटिव इसके अंदर से ये फ्लो करके गया पॉजिटिव की तरफ, पॉजिटिव से फिर नेगेटिव से, नेगेटिव से फिर पॉजिटिव, ऐसे ही पॉजिटिव से कैसे आ जाएगा फिर ये नेगेटिव, नेगेटिव से ये पॉजिटिव की तरफ गया, वहाँ से फिर ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव। इस तरीके से क्या होगा, टू सेल्स टुगेदर या टू से मोर सेल्स, यहाँ पे कितने one two three four cells मैंने इकट्ठे कंबाइन कर दिए, तो ये क्या बन गई स्टूडेंट्स, बैटरी बन गई। तो इस तरीके से हमने बैटरी में सेल्स को ज्वाइन कर दिया। देखो यहाँ पे भी पॉजिटिव नेगेटिव दिख रहे हैं ना, मैं सेल के ऊपर पॉजिटिव। अगर हमने एक सेल है और ये दूसरा सेल है, इन दोनों सेल्स के यहाँ पॉजिटिव और पॉजिटिव कर देंगे इकट्ठा, तो इसके अंदर से बेटा ELECTRIC CURRENT पास नहीं होगा। ओके, अगर यहाँ पे हम इसके बल्ब लगा रखा है तो बल्ब क्या होगा स्टूडेंट्स, ग्लो नहीं करेगा। अंडरस्टूड? सो एक combination of two और मोर सेल्स, उसे क्या बोलते हैं हम, बैटरी। सो स्टूडेंट्स नेक्स्ट, आज हमने इस वीडियो के अंदर अलग-अलग ये हीटिंग इफेक्ट ये सब मैंने आपको मेन पॉइंट्स बता दिए। अब हम नेक्स्ट इसमें वीडियोस में देखेंगे कि किस तरीके से इसको हम डिवाइसेस को, अ, डिवाइसेस में कनेक्ट करते हैं, उसका SYMBOLS को कैसे, उसका सर्किट डायग्राम को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, होल्डर के अंदर किस तरीके से, तो ये अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम देखेंगे। ये यहाँ पे एक होल्डर में भी दिखा रखा है सेल को। So students, uh, I hope it is clear. So thank you students for watching my videos. Sorry students, before explaining this one I want to ask one question, I forget. So आज का क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, uh, सो आज का क्वेश्चन क्या है students, electricity, electricity is a form of dash. ठीक है, electricity is a form of dash. So you have to tell your answer in my comment box. Option अगर आप चाहते हो तो मैं इसके ऑप्शन नहीं बताना क्योंकि बिकॉज ये बहुत ईजी क्वेश्चन है। Okay, so thank you students for watching my videos.